अगस्त सन 1987 का वो दुखद दिन जार्खंडी भूले से भी भूला नहीं पाते। जारखंड के इतिहास का वो दुर्भागे पून दिन, जिस दिन जारखंड के महांत सपूत निर्मल महतों को जारखंड और जारखंडी विरोधी तत्वों ने गोली मार कर हत्या कर दी थी, मगर इन महज 37 साल की उमर तक में ही उन्होंने ऐसे कारनामे करके चले गे थे, कि जा सदा के लिए अमर हो गए, आज समस्त जारखंडियों के दिलों में, जारखंड के मसीहा के रूप में स्थापे, ऐसे महान पून यात्मा वीर शहीर निर्मल महतों को कोटी-कोटी नममान, आएंगे, हम सभी उस मसीहा के जीवन के कुछ यादगारफलों को याद करते हुए उनकी जीवनी के बारे में कुछ जाने, और उनके संघशों वा आदशों से प्रेणा लेते हुए, उन्हें अपनी सची श्रदान जली अर्पित करें। जग बंदु महतों और माता का नाम श्रीमती प्रियाबाला महतों था। जग बंदु महतों के आच पुत्र, फत्र और एक कुत्री थे, जिसमें निर्मल महतों द्वितिये पुत्र थे, जो बच्पन में बहुती नट खट माने जाते थे। और धर की आमधनी में योगदान देते थे। की ललाख हमेशा रहती थी, वे आजीवन अविवाहत रहे। निर्मल महतों चात्र जीवन से ही राजनीती में रूचे लेने लगे थे। 1905 में कुछ जारखंड विरोधी तत्वों से उन्हें मुठफेड भी करनी पड़ी और इस कारण अपनी पढ़ाई उन्हें अधूरी ही छोड़ देनी पड़ी। इसके बाद चात्र आंदोलन का नेत्रित्व करते हुए वे जारखंड आंदोलन में कूप पड़े। अपना राजनीतिक जीवन उन्होंने जारखंड पार्टी से शुरू किया और एक सशक्त वजु जारू नेता के रूप में अपने आपको स्थापित किया। वे 1987 के बिहार विधान सभादे चुनाव में लड़े लेकिन विजी नहीं हो सके क्यूंकि सभी जारखंड विरोधी पार्टिया और पूंजीत्ती मिलकर उन्हें हराने का भर्सक्त प्रयास किया था। जारखंड पार्टी में सन 1988 से 1980 तक रहते हुए वे लगातार ग्रामीनों और शहर के गरीब वुर्बों के लिए काम करते रहे। इस समय जारखंड क्षेत्र में खुल टकटी हक बरकरार रखने का आंदोलन। जंगल और सुदूर देहाती क्षित्रों के सडकों को मुख्य सडक से जोडने का आंदोलन। स्कूल निर्मान एवं अस्पताल खोलने का आंदोलन। जंगल से उत्पादेत वस्तूओं का उच्चित मूल्य आदिवासियों को मिले। देहात के हाट बाजारों में महसुल वसूली बंद का आंदोलन। कारखानों एवन खंदानों में नौकरी पाने का आंदोलन समेत ऐसे कही आंदोलन जारी किये गए थे। इन एतिहासिक आंदोलनों के दरम्यान पश्चिम सिय भूम के गुवा बाजार में 8 सितंबर 1987 को जारखंड मुक्ती मूर्चा के विशाल सभा को सरकार की पिट्वू दमलकारी पुलिस अपनी राइफल की गोलियों से लाशों के धेर में बदल देती है। इस रद्य विदारक आमानविय अगटना से अत्यंत मर्माहतवा आप्रोशित तेईवन जारखंड पार्टी में आई हुई पतन शीलता को देखते हुए जाममो नेता श्री शेलेंद्र महतो की प्रेणा से वे 15 दिसंबर 1987 को जारखंड मुक्ती मूर्चा में विधिवत को सुवर नरीखा डैम चांडल के विस्थापित परिवारों को पुनरवासित कराने एवन उन्हें नौकरी दिलाने के लिए क्रांतिकारी चात्र युवामूर्टा द्वारा तिरु लड़ी स्थिती चागर प्रखंड कार्यालय के सामने विशाल जन प्रदशन का आयोजन क किया गया था दुर्भा गिवश एक बार फिर पुलिस की कुरूर बंदू के तन उठी और गोलियों की बेरहम अवाजों से पूरा इलाका थरा उठा उठा उस निर्मम गोली कांड में चांडल स्थित सिय भूम कॉलेज के दो क्रांतिकारी चात्र अजीत महत्तो और धनाई जय महत्तो शहीद हो गए पुलिस दोनों के पाठ्थिव शरीर को पोस्ट मॉर्टम के लिए मानगो जमशेट पुर्स्थित एमजी एम अस्पताल ले जाती है डर और खौक्प का आलम ये था कि शहीदों के पास तक कोई जाने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहा था ऐसे में निर्मल महतो ने अपने अदम्य साहस का परिचेद देते हुए दोनों शहीदों के पवित्र पाठ्थिव शरीर को अस्पताल से निकाल कर जो ये बा चांडील में स्वर्ण रेखा नदी के तट पर लाते हैं और उनका अंतिम संसकार करवाते हैं इस घटना करम के बाद निर्मल महतो पर आम लोगों का विश्वास और सुद्रड हुआ शुन ये एक और दो जन्वरी 1983 को धनबाद में जामुमों का प्रत्थम केंद्री महाधिवेशन होता है और श्री निर्मल महतो को उनके जुजहारूपन करमटता एवांकारे शैली से प्रभावित होकर केंद्रिये कारेकारणी समिती का सदस्य चुन लिया जाता है 1984 में वे रांची लोकसभाकशेत्र और 1985 में इचगर विदान सभाकशेत्र से चुनाव लड़े किन्तु दोनों में विजी नहीं हो सके 6 अप्रेल 1984 को भुकारों में जामुमों की केंद्रिये स प्रती सची निष्ठा के कारण अल्प समय में ही पार्टी का सर्वोच पद का सम्मान दिया गया 28 अप्रेल 1986 को जामुमों के द्वितिये केंद्रिये महाधिवेशन में भी दूसरी बार उनको पार्टी का अध्यक्ष्ट ना गया वे जीवन के अंतक मूर्चा के जामुमों के खेंद्रिये समिति की बैठक में उन्होंने ओइल जार्खंड स्टूडिन्स यूनियन आजसू का गठन किया और 19, 20 और 21 अक्टूबर 1986 को जमशेट पूर अखिल जार्खंड चात्र इमन भुद्धी जीवी समलेन का आयुजन का राकर चात्र संगठन आजसू को थोड़े ही दिनों में राष्ट्रे स्तर पर लाखडा कर दिया उन्होंने जार्खंड अलग प्रांत आंदोलन को गती प्रदान की और जार्खंड के स्कूल और कॉलेज के चात्रों को सुसंगठित कर उन्हें इस आंदोलन में भाग लेने का आवान किया उन्होंने चात शूरियस इंग बेसरा को महास्चिव बनाया। इसके बाद वो खुद जारखंड के कुर में आदिबासिक छात्रों तथा दलित पिछड़ी जात्रों और सूरियस इंग बेसरा ने आदिबासिक छात्रों को अपने मत में मिला। इस आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लेने एक काला दिन है इस अत्यंत दुखद घटना के वक्त उनके साथ मौजूद ततकाली जाम मुनेता सूरज मंडल द्वारा पुलिस के समक्ष दिये गए बयान के अनसार सूरज मंडल एवाम निर्मल महतो मूर्चा के कारकरताओं के साथ चमरिया विस्तुपूर स्थित इसको ग लावर ने निर्मल महतो को पकड़ लिया जिसे चुड़ाने के लिए सूरज मंडल लपके सूरज मंडल ने चुड़ा भी लिया और पुनह अंदर जाने को कहा इसी बीच सुनारी का सूध खोर वीरेंदर सिंग नामके कॉंग्रेसी व्यक्ती ने निर्मल महतो पर तीन गोल निर्मल महतो एक कुशल संगठन करता थे, उनमें अनंत आत्म विश्वास था, वे किसी भी गलत आचरण के खिलाफ आवाज उठाने से डरते नहीं थे, वे आजीवन गरीबों के लिए लड़े, गरीब किसानों और शोशित मजदूरों के लिए लड़े, जाल खंडियों का आत्म विश्वास और आत्म सम्मान प्रदान करने के लिए आखिरी दम तरक लड़े, वे शहीद हुए, मगर अपने जीवन में ना कभी प्रलोभित हुए, और ना ही किसी तरह का कोई समझोता किये, शोशित्तों, पीडतों एवं गरीबों के साथी निर्मल महतुद्दा का एक ही सपना था कि अपना अलग जारखंट प्रांथ हो, ताक कि जारखंट क्षेत्र में रहने वाले लोगों को गरीबी, अशिक्षा, बेरोजगारी, विस्थापन, शोशन, उत्पीन, अयाय, अत्याचार और भ्रष्टाचार से मुक्ति दिलाई जा सके, शिक्षा, स्वा ना है तो लड़ना सीखो, ये उनके अत्तक प्रयास, कठिन संगर्श और बेशकीमती शहादत का ही परिणाम था, कि 15 नवंबर 2000 को जारखंट अलग राज्य बना, प्रभात खवर अखबार के वरिष्ट संपादक श्री अनुज कुमार सिनहा के अनुसार, यह बात किसी से तेज पकड़ा और जारखंट को अलग करा कर ही दम लिया, रांची विश्विद्याले के पूर्व कुलपती पदमश्री डॉक्टर रामदायाल मुंडा के अनुसार, शहीद तो हनेक होते हैं, किन्तु उसके परिणाम स्वरूप, उदेश्य प्राप्ती की दिशा में जारखंट राज्य के प्रणेता, जारखंट के मसीहावीर शहीद निर्मल महतो और उन तमाम अंगिनत शहीदों का सपना पूरा हुआ? क्या जारखंटीओं के 88 साल लंबे, निरंतर, अविराम, कश्ट दायक संखशों और असंखे शाहतों का परणाम जारखंट राज्य का लाब जारखंटीओं को मिल पाया? या कॉन लोग जारखंट अलग राज्य होने के बाद भी जारखंटिओं पर राज कर रहे हैं? जार क्या वाकई निर्मल्दा के सपनों का जारखंड बन पाया अगर हाँ, तो कैसे? और नहीं, तो क्यों? आएगे, हम सब मिलकर इस सवाल का जवाब वनेदान ढूंड हैं, और निर्मल्दा के सपनों को हकीकत का अमली दामा पहनाने की कसम खाएं, निर्मल्दा की आत्मा तुम् पूर्ण जारखंड और पूर्ण अधिकार के लिए, एक बार फिर एक जोट और संगठत हो, नहीं तो सदा के लिए गुलाम बनने के लिए तैयार रहो, वीर शहीद निर्मल्मा तो अम्मर, रहे, जय कुरमे, जय आदिबासी, जय मुलनिवासी, जय जारखंड, जय भारत, सोर्स शहीदों की याद में, लेखक श्री रामकृष्ण मेहता और जारखंड की समुरगा था, लेखक श्री शैलेंद्र महतो, साभार प्रसेंजीत महतो का चिमा आदिबासे कुरमे समार जोहार,